हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय सामाजिक ज्ञान सप्ताह बीस कक्षा दो की वर्कशीट। आज का उपविषय है बच्चों हमारी पांच इंद्रियां। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। प्रश्न पहला है बच्चों, नीचे दिए गए नामों को उनके सही चित्रों से मिलाइए। पहली है बच्चों आँख, दूसरा है बच्चों कान, तीसरा है बच्चों नाक और फिर है जीभ। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी को इनका मिलान करना है। अगला है बच्चों, नीचे दिए गए शब्दों का सही चुनाव कर रिक्त स्थान भरिए। हम अपनी नाक से क्या करते हैं बच्चों? सूंघते हैं। हमारे कान आवाज़ सुनने में हमारी सहायता करते हैं। हमारी जीभ भोजन का स्वाद पता लगाती है। हमारी आंखें देखने में हमारी सहायता करती है। अगला प्रश्न तीन है बच्चों, निम्न वाक्यों को पढ़कर सही अथवा गलत का निशान लगाइए। हम अपने कानों से सूंघते हैं तो बच्चों ये बिल्कुल गलत है, हम कानों से सुनते हैं। हम अपनी आंखों की सहायता से देख सकते हैं, ये बिल्कुल सही है। जीभ की सहायता से हम स्वाद अनुभव कर पाते हैं, ये भी बिल्कुल सही है। हम सूरज की गर्मी को अपनी नाक से महसूस करते हैं, तो बच्चों ये भी हमारा गलत होगा। अगला है बच्चों, जीवन कौशल अपने कमरे की सफाई करना। अपने माता पिता की देखरेख में अपने कमरे की सफाई कीजिए। संस्कारशाला छोटी छोटी पर बड़ी बातें। जब आप बात करते हैं तो आप केवल वही दोहरा रहे होते हैं जो आप पहले से जानते हैं, लेकिन अगर आप सुनते हैं तो आप कुछ नया सीख सकते हैं। खाना पीना अपने आहार में अंकुरित दालें और चना शामिल करें क्योंकि इनमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है। गतिविधि अपने परिवार के बड़ों की मदद से घर पर ही अंकुरित सलाद बनाइए। खेल अपने परिवार के साथ अंतराक्षरी का खेल आप सभी खेलें। निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या दैनिक दिनचर्या निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार बार धोएं और अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।